रूस और Ukraine के बीच जंग जारी है। इस बीच Australia समेत कई यूरोपीय देश Ukraine की मदद के लिए आगे आए हैं, जहां Belgium, Czech Republic, Netherlands और Germany रूसी सेना से लड़ने के लिए Ukraine को हथियार और ईंधन भेज रहे हैं। वहीं Australia ने यूक्रेनी शरणार्थियों के लिए अपने दरवाजे खोल दिए हैं। Germany के द्वारा Ukraine को हथियार भेजना एक बड़ी बात है, क्योंकि लंबे समय से Germany किसी भी संघर्ष क्षेत्र में हथियार भेजने से बचता था। सिडनी मॉर्निंग हेराल्ड की रिपोर्ट के मुताबिक रविवार 27 फरवरी को Australia के प्रधानमंत्री स्कॉट मॉरिसन ने घोषणा की है कि Australia अब अमेरिका और नाटो के सदस्यों के जरिए Ukraine को हथियार भी मुहैया कराएगा। इससे पहले शुक्रवार 25 फरवरी को Australia ने Ukraine को जंग में इस्तेमाल होने वाले अन्य सामानों को भेजने की बात कही थी, जिसमें हथियार भी शामिल नहीं थे, लेकिन लगातार बिगड़ते हालातों के कारण ये फैसला लेना पड़ा। प्रधानमंत्री मॉरिसन ने कहा, Ukraine के मसले पर जो भी सही होगा ऑस्ट्रेलियाई सरकार वो करने के लिए तैयार है। Australia से पहले शनिवार 26 फरवरी को कई नाटो देशों ने भी Ukraine को मदद देने का ऐलान किया था। Germany 1000 टैंक रोधी हथियार और सतह से हवा में मार करने वाली 500 स्टिंगर मिसाइल भेजेगा। वहीं Belgium 2000 मशीन गन और यूक्रेनी सेना के इस्तेमाल के लिए हजारों टन ईंधन भेजेगा, जबकि Netherlands ने पहले ही Ukraine को स्नाइपर राइफल और हेलमेट भेज दिए हैं और अब जल्द ही 2000 स्टिंगर मिसाइलें, 50 पेंजरफास्ट 3 टैंक रोधी हथियार और 400 रॉकेट भी भेजेगा। फ्रांस की न्यूज एजेंसी एपीएफ के मुताबिक Czech Republic 30,000 pistol, 7,000 assault rifle, 3,000 machine gun, दर्जनों स्नाइपर गन और लाखों कारतूसों को Ukraine के लिए रवाना करेगा। इसके साथ ही Netherlands और Germany स्लोवाकिया में मौजूद नाटो की सेना को पैट्रियट एयर डिफेंस सिस्टम भेजने पर भी विचार कर रहा है। इससे पहले Germany ने Ukraine को सेना द्वारा इस्तेमाल किए जाने वाले 5000 हेलमेट भेजने का भी ऐलान किया था। साथ ही Germany के चांसलर ओलाफ शॉल्स ने रूस के खिलाफ स्विफ्ट बैंकिंग प्रणाली पर भी कुछ प्रतिबंधों की घोषणा की थी। Germany की सरकार ने शनिवार को बताया कि उसने Ukraine को एंटी टैंक हथियार भेजने को मंजूरी दी है और रूस के लिए जर्मन आर्थिक और जलवायु मंत्रालय ने शनिवार शाम एक बयान में कहा कि Netherlands को Germany में निर्मित 400 एंटी टैंक हथियारों को Ukraine भेजने के लिए मंजूरी दी जा रही है। जर्मन चांसलर ओलाफ शॉल्स ने कहा कि Ukraine पर रूस का हमला एक अहम घटना है। उन्होंने कहा कि इस स्थिति में हमारी जिम्मेदारी है कि हम व्लादिमीर पुतिन की हमलावर सेना से लड़ने के लिए Ukraine की मदद करें। एएफपी न्यूज एजेंसी की रिपोर्ट के मुताबिक Germany Ukraine को 1000 एंटी टैंक हथियार, 500 स्टिंगर सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइल भेजेगा।
वहीं फ्रांस Ukraine को और अन्य उपकरण देगा और रूस के खिलाफ प्रतिबंध लगाएगा। एएफपी ने राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रों के कार्यालय के हवाले से भी बताया है। इससे पहले अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन ने सैन्य सहायता के लिए 350 मिलियन डॉलर जारी करने का ऐलान किया है। इससे पहले अमेरिकी विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन को बाइडन ने निर्देश दिया था कि विदेशी सहायता अधिनियम के तहत मदद जारी की जाए। सहायता राशि Ukraine की रक्षा को मद्देनजर रखते हुए दी जाएगी ताकि उनकी सैन्य सहायता की जा सके। अमेरिका की तरफ से ये मदद तब आई जब Ukraine भारी संकट में दिख रहा है। कैमरे के पीछे है उत्सव, मैं हूं सौरभ। Ukraine से जुड़ी हर खबर जानने के लिए देखते रहिए The Lallantop.